दोस्तो इस वीडियो में जानेंगे Avatar 2 और Spider-Man No Way Home के पहले दिन के Box Office Collection के बारे में और साथ ही आपको बताएंगे कि इन दोनों फिल्मों में उसे किस फिल्म ना बाजी मारी तो दोस्तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंतक जरूर देखेगा सबसे पहले जानते हैं Spider-Man No Way Home के Box Office Collection के बारे में Spider-Man No Way Home भी उस समय की Most Aveted Film थी जिसने Box Office में कई बड़े बड़े रिकॉर्स तोड़े थे और Marvel की तीसरी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म भी बने थी अगर बात करें स्क्रीन काउट की तो इस फिल्म को इंडिया में लगबग 3294 स्क्रीन्स के साथ 16 वर्सन 2021 में रिलिस किया गया था अगर बात करें कलोक्शन की तो इस फिल्म नपने पहले दिन में इंडिया में 32 करोर 68 लाग का net कलिक्शन किया था तो worldwide में लगबख 1,230 करूर का केलिक्शन किया था इस film ने इंडिया में 221 करूर 85 लाग का lifetime net collection किया था तो worldwide में लगबख 14,150 करूर का lifetime collection किया था इस film का बज़र लगबख 1,520 करूर तारी फिल्म इंडियन box office में blockbuster साभित हुई थी तो overall में all time blockbuster साभित हुई थी वे औव वाटर रिलीज हुई है ये फिल्म सन 2009 में आई फिल्म आवतार की सीक्वल है आवतार टु एक एक्शन एडवेंचर फेंटेसी फिल्म है जिसे जैम्स केमरों ने डारेट किया है जैम्स केमरों नहीं टैटेनिक आदर टर्मिनिटर जैसी बहतरीन एवरग्रीन फिल्म है अगर इंडियान रुपीस में देखे तो तकरीबन 3040 करोड होता है दोस्तों अगर बात करें कलेक्शन की तो इस फिल्म की मौनिंग शोस की ओक्पेंसी 3D वर्जन में 32-35% तक नजर आई है तो IMX 3D वर्जन की ओक्पेंसी लगबख 70% नजर आई है फिल्म की शुरुआत रिकॉर्ड ब्रिकिंग हुई है शाम से रात तक की कई शोस हाउसफूल हो चुके है फिल्म की स्पोर्ट बुकिंग में भी काफी भीड दिख रही है ये फिल्म अपने पहली दिन में इंडिया में लगबख 37 करोड का नेट कलिक्शन करने वाली है यानि ये फिल्म स्पैड इंट्रेस्टेड हो या नहीं ये भी कमेंट करके जरूर बताईएगा दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें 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 शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल में नए हो तो ऐसी बॉक्स ओफिस के कलिक्शन और फिल्मों की सभी जानकरी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वेल एकन भी दवा देता कि मारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकें